ओके, तो लास्ट वीडियो में हम बात कर चुके हैं vtp के कॉन्सेप्ट की, आपके मोड्स, वर्जन्स एंड कॉन्फ़िगरेशन। तो इस वाले में थोड़ा थ्योरेटिकल बात करते हैं कि जो बैकएंड पे हो रहा है आपका vtp की एडवर्टीजमेंट्स हैं, कम्युनिकेशन है, उनके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। ओके, तो अब जैसे हमने देखा था vtp क्या करता है, एक ट्रंक लिंक के थ्रू अपनी इंफॉर्मेशन भेजता है जो अपडेट हो जाती है बाकी सारे स्विचेस पे। अब अगर आप देखेंगे जैसे कि हमने एक इस तरह का सिनेरियो मान लिया, सो let's say ये एक स्विच है, स्विच वन जुड़ा है इस वाले स्विच से भी, स्विच टू से और स्विच थ्री से भी, और हो सकता है कि एक और स्विच से जुड़ा हो आपका, मान लीजिए जैसे ये स्विच फोर है इस तरह से। ओके, ये एक सिनेरियो है हमारा। अब क्या लगता है ये इसको, इसको और इसको इंडिविजुअली वन बाय वन थोड़ा ना भेज रहा होगा vtp के मैसेज, नो। तो वो क्या करता है, vtp के मैसेजेस को करता है मल्टीकास्ट। तो उसके लिए जो ये मैक एड्रेस यूज करता है, this is that MAC address. अब लेयर टू है तो मल्टीकास्ट किस पे करेगा, मैक एड्रेस के बेस पे। चलिए ठीक है, तो तीन तरह के एडवर्टीजमेंट हैं आपकी जो रहते हैं vtp के अंदर, एक समरी एडवर्टीजमेंट, एक आपका सबसेट और एक क्लाइंट रिक्वेस्ट। उससे पहले एक आपका आता है कॉन्सेप्ट रिवीजन नंबर का, और I think ये लास्ट वीडियो में आपको बता चुका हूं मैं, पूरा प्रैक्टिकल भी करके दिखाया था। तो ये किसके बारे में था आपका, वीलैन डेटाबेस जो प्रोपेगेट किया जा रहा है यूजिंग vtp एडवर्टीजमेंट्स। ओके, तो थोड़ा सा देख लेना इसको। जब भी आप वीलैन का डेटाबेस इंक्रीज करते हैं, कुछ भी वीलैन डिलीट करें, कॉन्फ़िगर या क्रिएट करें या फिर रीनेम करें, तो रिवीजन नंबर हमेशा एक से बढ़ जाता है, ठीक है। और न्यूअर जो आपका डेटाबेस है, कैसे पता चलेगा कि ये लेटेस्ट डेटाबेस है वीलैन का, आपके higher revision number. So let's say एक रिवीजन नंबर 15 है और एक 17 है, तो इसका डेटाबेस लेटेस्ट होगा या इसका लेटेस्ट होगा? सो ऑब्वियसली 17 वाले का, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ चेंजेस ज़्यादा है। इसमें नंबर ऑफ चेंजेस ज़्यादा मीन्स वीलैन के डेटाबेस में चेंजेस ज़्यादा है। ओके, तो अगर मान लो एक स्विच वन है, एक स्विच टू है, इसका रिवीजन नंबर 15 है, इसका 17, अगर ये इसको कोई डेटाबेस भेजने की कोशिश करता है ना, तो ये पहले क्या करेंगे, अपने रिवीजन नंबर को मैच करेंगे। अब ये 17 ये 15, तो लोअर वाले से अगर आ रहा है ना, तो ये क्या करेगा, उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो सिर्फ किससे एक्सेप्ट करनी है इसने एडवर्टीजमेंट, अगर रिवीजन नंबर हाइयर वाले से अपडेट आ रही है तो, तब ये देखेगा कि भाई ये 18 वाले से अपडेट आ रही है, मेरे पास सिर्फ 17, तो मेरे पास पुराना डेटाबेस था, मैं अपना वीलैन डेटाबेस अभी अपडेट कर लेता हूँ। तो जो लोअर रिवीजन नंबर वाले आपके एडवर्टीजमेंट्स हैं वो क्या कर दिए जाएंगे, इग्नोर।
ओके, तो अभी हम बात करते हैं चलिए समरी, सबसेट और क्लाइंट रिक्वेस्ट के बारे में। जो समरी आपके मैसेजेस जाते हैं आपके vtp में, तो आप याद रखिए उनके अंदर क्या मिलेगा आपको, हर 300 सेकंड में जितना भी वीलैन का डेटाबेस होगा वो सारा आपको क्या करता है उसमें इंक्लूड करके भेजेगा समरी के अंदर। मीन्स कि क्या चल रहा है ओवरऑल स्विच के अंदर ना, हर आपको पाँच मिनट के अंदर एक स्विच बाकी सारे स्विचेस को मल्टीकास्ट करके बताता रहेगा। यह आता है समरी, नाम से ही पता चल रहा है समरी मैसेज है ये। तो क्या क्या रहेगा इसमें, इसके अंदर आपके vtp वर्जन की इंफॉर्मेशन रहेगी, सेकंड चल रहा है, थर्ड डोमेन नेम क्या है वो रहेगा, configuration revision number, और आपका कितने टाइम से ये वाला डेटाबेस जो है अपडेट नहीं हुआ है या फिर इसका करंट जो वर्जन है वो सारी चीज़ें कितने टाइम से चल रही है। ये रहेगा आपका बेसिकली आपके समरी वाले मैसेज में। ये मैं बाद में बताऊंगा आपको थोड़ा सा। ओके, तो दूसरा क्या है, सबसेट एडवर्टीजमेंट। सबसेट नाम से देखिए, सेट होता है एक सबसेट होता है। सेट हुआ पूरा समरी भेजी आपने, सबसेट का मतलब क्या हुआ, आपने इसके अंदर का कुछ पार्ट। अब वो उसका क्या मतलब हुआ, मान लो एक स्विच पे पहले से वीलैन टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी सारी कुछ बनी हुई है, वो अगर वो पाँच मिनट के बाद भेजता है, बताता रहता है एक दूसरे से अपडेट करने के लिए, तब तो क्या हुआ कि आपका हुआ समरी मैसेज। अब मान लीजिए जिस स्विच में हायर रिवीजन नंबर था उसके अंदर आपने एक वीलैन सिक्स सेवन टू और ऐड कर दी। अब ये क्या करेगा, एक सबसेट एडवर्टीजमेंट भेजेगा बाकी सब स्विचेस को कि भाई अपने अपने वीलैन डेटाबेस को अपडेट कर लो, ये वाली नई अपडेट है। ठीक, तो sent out when there is a change in the database. Okay, तीसरा क्या रहेगा, एडवर्टीजमेंट आपका क्लाइंट रिक्वेस्ट बोलते हैं या फिर आपकी एडवर्टीजमेंट रिक्वेस्ट। रिक्वेस्ट का मतलब क्या है, देखो एक आपका पूरा नेटवर्क था स्विच नेटवर्क, उसमें दस बीस पचास सौ जितने मर्जी स्विचेस हो सकते हैं लाइक that, और उसके अंदर आपने क्या कर दिया, एक नया स्विच ले आए आप, ठीक है, और वो नया स्विच जैसे ही लगाओगे, इसका configuration revision number है आपका मान लो इधर वाले से कम, जैसे आपने लगाया, अब ये इधर वालों से रिक्वेस्ट करेगा कि भाई मुझे भी बताओ क्या चल रहा है आपके vtp डोमेन्स में, कौन से कौन से वीलैन्स है, क्या डेटाबेस है, क्या रिवीजन नंबर है, एवरीथिंग। तो ये पूछेगा, वो उसके लिए क्या भेजता है, क्लाइंट रिक्वेस्ट। फिर जो इनमें से हाईएस्ट रिवीजन नंबर वाला था जो सर्वर उस पर्टिकुलर डोमेन के अंदर, वो इसको सारी इंफॉर्मेशन भेज देगा। तो ये कुछ तरह के मैसेजेज हैं जिनके थ्रू vtp कम्युनिकेट करता है। कंडीशंस की मैं बात पहले ही बता चुका हूं आपको कि जो आपके लिंक हैं वो कैसे होने चाहिए आपके ट्रंक, और डोमेन जो आपके हैं वो सेम होने चाहिए, जितने भी स्विचेज होंगे, जो डोमेन नेम आपने रखा है एक स्विच पे वो सब पे सेम होना चाहिए। vtp का वर्जन अगर आपने पहले पे वर्जन टू सेट कर दिया है तो दूसरे पे भी आपको वर्जन टू यूज करना है। ओके, और स्विच जो है वो या तो क्लाइंट रहना चाहिए या फिर सर्वर। हमेशा याद रखिए ट्रांसपेरेंट स्विच कभी भी डेटाबेस को सिंक नहीं करवाता, वो उसका लोकल डेटाबेस रहता है। ठीक है, तो अगर आपको क्रिएट भी करवानी है वीलैन तो सर्वर बनाइए, अगर आपको सिर्फ ट्रांसफर आगे करवानी है तो क्लाइंट बनाइए, बट ट्रांसपेरेंट नहीं होना चाहिए आपका जो स्विच है।
चलिए, जो एडवर्टीजमेंट्स जाएंगी vtp की, उनके अंदर क्या क्या रहता है, वीलैन आईडी वो भेजेगा, डोमेन नेम भेजेगा, कॉन्फ़िग, तो मीन्स जो भी आपके पैरामीटर्स है ना वीलैन को अपडेट करवाने के लिए ज़रूरी है, वो सारे की सारी चीज़ें आपके जाएंगी। चलिए फिर बात आ रही है कॉन्फ़िगरेशन की, ये हम कर चुके हैं। I think यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, हाँ ये this one important point to remember क्या है। अभी हमने क्या देखा था कि आपके पास एक नेटवर्क था एग्जिस्टिंग, ओके। अब इस एग्जिस्टिंग नेटवर्क में जहाँ पे vtp पहले से चल रही है, ये आपका डोमेन है ccna, ओके, और यहाँ पे हायर जो रिवीजन नंबर है वो है 15। आपने क्या किया, कहीं और किसी लोकेशन पे, किसी और आपके ब्रांच में या नेटवर्क में एक स्विच लगा था, वहाँ पे इसकी अब ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए वहाँ पे जो डिपार्टमेंट था वो आपने हटा के दूसरी लोकेशन पे लाना है, ये डिपार्टमेंट यहाँ शिफ्ट करना है, ओके। अब आपने क्या किया, उधर के स्विच को उठा के यहाँ लगा दिया। अब गड़बड़ क्या हो सकती है, देखो जब भी आप कोई स्विच लगाते हैं, वो क्या है, आपका जो सर्वर था इस पहले वाले एग्जिस्टिंग डोमेन में, उनको vtp के मैसेजेस भेजता है। अब उन मैसेजेस में अगर इसका सपोज करिए जो रिवीजन नंबर था वो ज़्यादा हुआ आपके 15 से, मीन्स 18, और हमने क्या बोला था कि जो भी आपका हायर रिवीजन वाला स्विच है ना, वो अपनी वीलैन डेटाबेस कॉपी करता है बाकी सब के अंदर। तो जैसे ही आप इसको लगाएंगे, अब इनके अंदर आपको वीलैन चाहिए थी 10, 20, 30, 40, 50, तो हर किसी के अंदर यही वीलैन कॉन्फ़िगर्ड है, ओके, इधर भी वही है। इस पे वीलैन अलग ही थी 5, 10, 15, 20, 25। अब जैसे ही आप इसको लगाएंगे, ये इन सारी पहले वाली वीलैन को कर देगा डिलीट, और हर जगह कौन सी वीलैन बना देगा, 5, 10, 15, 20, 25। समझ आ रही है बात? तो ये आपको नहीं होने देना है। एक तो आप क्या कर सकते हैं, हर एक स्विच पे जाइए इधर वाले नेटवर्क में, और vtp password एक ऑथेंटिकेशन आप लगा सकते हैं, 1 2 3 या जो भी आपको पासवर्ड रखना है वो लगा दीजिए। अब कहीं अगर ये तो है कि आपका जेन्युइन इशू था कि आपने अपने ही स्विच को किसी दूसरे नेटवर्क में यूज करना था, पर हो सकता है कोई अटैक करने वाला भी होता, राइट, तो वो उससे भी बचाना है अगर आपको अटैक से भी, तब भी आपको vtp password रखने हैं। और कंडीशन ये है कि हर एक स्विच पे ये पासवर्ड क्या होना चाहिए आपका सेम। तो ये भी एक vtp की कंडीशन है, अगर आप ऑथेंटिकेशन यूज करते हैं तो वो ऑथेंटिकेशन सेम रहनी चाहिए आपकी। ओके, तो रिवीजन नंबर इसका ज़्यादा था, अब आप कम कैसे करेंगे उसके लिए क्या आपकी, अ, वो रहने वाले हैं पैरामीटर। तो ये आप देखिए यहाँ पे I think हमने इग्नोर किया था थोड़ी देर पहले। Yes, how to reset the revision number to zero. Zero कैसे करेंगे, दो तरीके हैं उसके। पहला तो मान लो आपने नेम रखना था डोमेन नेम ccna, पहले कुछ और रख दो, मान लो आपने रख दिया vtp domain टेस्ट, कुछ भी रख दिया मान लो। अब जैसे ही आप नेम चेंज करेंगे ना डोमेन नेम, वो रिवीजन नंबर को जीरो कर देता है। फिर अपना दोबारा से क्या करो, vtp domain ccna कर दो, तो अब आपको रिवीजन नंबर क्या मिलने वाला है, जीरो। या फिर आप क्या कर सकते हो, कि आप vtp के मोड को ना ट्रांसपेरेंट में रख दो। और हमेशा एक चीज़ नोटिस करना, मैं आपको दिखा भी देता हूँ अभी, जब किसी स्विच पे जो ट्रांसपेरेंट वाला है उस पर अगर ये कमांड चलाओगे ना शो vtp स्टेटस और configuration revision number की वैल्यू चेक करना, वो आपको हमेशा जीरो मिलेगी। तो अगर आप एक स्विच को vtp मोड ट्रांसपेरेंट बना दो, फिर उसको सर्वर बना दो दोबारा से, तब भी उसका जो रिवीजन नंबर था वो जीरो हो सकता है। तो एक बार दिखा देता हूँ मैं आपको। सो, अगर आप पुराने वाले नेटवर्क पे चलते हैं यहाँ, यस ये ट्रांसपेरेंट था, यही होना चाहिए आई थिंक, एक बार देख लेता हूँ। Enable show VTP status, so yes yes आपका ट्रांसपेरेंट है ना। अब यहाँ पे देखिए जरा रिवीजन नंबर क्या है, जीरो। ओके, अब अगर आप चाहते हैं कि स्विच का नंबर आपका जीरो हो, रिवीजन नंबर पहले कौन सा था आपका, चेक कर लेते हैं, शो vtp स्टेटस, तो रिवीजन नंबर इज सेवन। अब इसको जीरो कैसे करें, दो आप काम कर सकते हैं, या तो आप करिए vtp domain ए, कुछ भी कर दो, डू शो vtp स्टेटस अगर आप करेंगे तो रिवीजन नंबर कितना हो गया, जीरो। अब दोबारा से अपना नाम चेंज कर दीजिए। अब देखिए एक एरर आया है कि डोमेन नेम मिसमैच है, तो कॉन्फ़िगरेशन नहीं हो पाएगी। तो ठीक है, हम क्या कर देते हैं, ठीक है जी, हम रिस्क समझते हैं और दोबारा से हमने चेंज कर दिया ccna में। तो स्टेटस अगर आप देखेंगे अभी भी रिवीजन क्या है आपका, जीरो। या तो ये कर दीजिए, या तो फिर दूसरी बात हमने क्या बोली थी, आप उसको एक बार बना दीजिए ट्रांसपेरेंट स्विच को, ठीक है। तो अगर आप डू शो vtp स्टेटस करते हैं तो रिवीजन नंबर था सेवन, और यहाँ पे अगर आप इसको बना देंगे vtp मोड ट्रांसपेरेंट, फिर अगर ये कमांड आप देखेंगे तो कितना हुआ, जीरो। दोबारा से आप इसको ट्रांसपेरेंट से हटा के क्या कर सकते हैं, सर्वर। सो यस, फिर अगर आप चेक करेंगे तो ज़ीरो है। अब जो भी चेंजेस, मान लो आपने एक वीलैन बनाई यहाँ पे, वीलैन ट्वेल्व, दोबारा से अगर आप चेक करेंगे तो ये फिर से बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो this is how you can change your revision number. तो ये बहुत ज़रूरी है, जब आप कोई नेटवर्क में नया स्विच लेके आए तो ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है। एक और कॉन्सेप्ट आता है vtp प्रोनिंग का। तो जब अगर आपको याद हो हमने ट्रंकिंग की बात की थी, वहां पे एक कॉन्सेप्ट आया था वीलैन, सॉरी वीलैन अलाउड वीलैंस का, सॉरी माफ करना, कॉन्सेप्ट आया था आपका ट्रंकिंग अलाउड वीलैंस। अब ये क्या है, देखो हमने क्या बोला था कि एक जो ट्रंक लिंक है उसके ऊपर अननेसेसरी वीलैन का डेटा नहीं जाना चाहिए, क्योंकि क्या बढ़ता है उससे, ब्रॉडकास्टिंग बढ़ती है। तो सिर्फ जो आपके नेटवर्क में वीलैन यूज हो रही है ना, उन्हीं को अलाउ करवाइए ट्रंक लिंक पे और बाकी सबको डिसेबल करा दो। तो उसकी कमांड भी याद होगी आपको, switch port trunk allowed VLAN जो चाहिए सिर्फ वो डालो, अदरवाइज सबको वहां से टाटा बाय बाय।
अब एक और कॉन्सेप्ट क्या है यहाँ पे, ये सेम काम आप प्रूनिंग के अंदर भी कर सकते हैं, vtp के अंदर भी कर सकते हैं। मान लो कोई वीलैन ऐसी है जो 10 20 30 40 50, मान लो कुछ वीलैन आपने सिर्फ ट्रांसपेरेंट वाले में बना रखी है, वो आपको अपने vtp domain से बाहर करनी है कि भाई ये आपकी ट्रांसफर ना हो पाए आपके वीलैन या vtp के मैसेजेस के अंदर। उसके अंदर आप क्या कर सकते हैं कि आप ट्रंक लिंक के अंदर जाइए और ट्रंक लिंक पे एक सिंपल सी कमांड चला दीजिए। कौन सी है वो आपकी कमांड? इंटरफेस पे जाइए। अच्छा, और आपकी कमांड पहले कौन सी रन करनी पड़ेगी आपको, ये ध्यान रखने वाली बात है। सबसे पहले थर्ड मोड में पहले ये कमांड ज़रूर रन करिएगा स्विच पे, vtp प्रूनिंग। तो जैसे आप यहाँ जाते हैं, मुझे नहीं पता इस पे सपोर्ट करेगा कि नहीं, तो लेट्स ट्राई। यहाँ पे आप लिखते हैं vtp, आ, नहीं, यहाँ पे कोई प्रूनिंग का ऑप्शन आपको नहीं दिख रहा। ठीक है, मैं एक बार जीएनएस पे चेक करता हूँ, एग्जिट। तो यहाँ मैं शायद देख रहा था कि ये चलती है कि नहीं, but I don't know. VTP question mark करेंगे यहाँ पे, आ definitely, so yes it is there. VTP pruning जब आप करते हैं और फिर जब आप जाते हैं अपने ट्रंक इंटरफेस के अंदर और यहाँ पे स्विच पोर्ट ट्रंक, अभी आपको यहाँ पे मिलना चाहिए प्रूनिंग, बट यस इसमें भी नहीं है। तो कमांड क्या है देख लीजिए, स्विच पोर्ट ट्रंक प्रूनिंग, और जो भी वीलैन आपको उस ट्रंक लिंक से हटानी है कि वो vtp के मैसेजेस में ना जाए, आप यहाँ पे डाल सकते हैं वो वैल्यू। तो इसके बाद हम देखते हैं कि हमारे पास ओके, तो कमांड रेफरेंस टेबल, इसमें देखिए जितनी भी हमने कमांड्स यूज़ की हैं यहाँ पे मैंने आपको रिवीजन के लिए देख डाल के रखी है, यहाँ पे देख लीजिए ज़रा। कॉन्फ़िगर कैसे करना है आपको, नेम कैसे रखना है, vtp मोड कैसे चेंज करना है, और आपको सिस्टम की सेटिंग अगर देखनी है vtp की तो आप कैसे देख सकते हैं। ओके, देन अगर आप देखेंगे यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस है रिवीजन के लिए, आप इन क्वेश्चन के आंसर ट्राई करिए खुद से कि हाँ जी ये जो आंसर्स हैं आपके ओके हैं, एक्यूरेट हैं। अगर आपको डाउट है किसी क्वेश्चन में आप मुझे बताइए कमेंट्स में, तो मैं आपको आंसर दे दूंगा, उसका एक्सप्लेनेशन भी चाहिए तो हम वो भी बता देंगे, नो प्रॉब्लम इन दैट। तो अगर इन क्वेश्चंस के आंसर देने में आपको आ रही है प्रॉब्लम तो इट मीन्स कि कोई इशू है, आपको vtp में कोई ना कोई कॉन्सेप्ट्स आपके कमज़ोर हैं, तो वीडियोस दोबारा देखिए। And yes, so this is all about VTP, हमने जो दो वीडियोस में डिस्कस किया है, तो आई होप ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है। अगर कोई डाउट है किसी भी तरह का तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं, मेल कर सकते हैं आप मुझे, मेल आईडी आपको पता ही है, network nuggets for you at the rate Gmail dot com. What can I say more? So okay, I will see you guys in the next video. अपना ख्याल रखिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए और मस्त रहिए। Bye bye and take care.